हेलो स्टूडेंट्स, प्यारे शौर्यवीरों, greetings of the day, जय हिंद to all of you. Staff Selection Commission कर्मचारी चयन आयोग ने delhi police में और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस में सब इंस्पेक्टर के पदों के लिए भर्ती की घोषणा की है, जिसके लिए ऑफिशियल विज्ञप्ति जारी की की जा चुकी है और ये विज्ञप्ति स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की official website S S C dot N I C dot I N पर उपलब्ध है। आइए इस वीडियो में समझते हैं इस विज्ञप्ति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट तथ्य है टाइमलाइंस। तो स्टूडेंट्स ध्यान से सुनिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट की जा सकेंगी दस अगस्त से तीस अगस्त दो हज़ार बाईस के बीच में। और ध्यान रहे तीस अगस्त दो हज़ार बाईस रात ग्यारह बजे ऑनलाइन एप्लीकेशन विंडो क्लोज हो जाएगी। Next important point students, fees payment से संबंधित। यदि आप ऑनलाइन फीस पे करना चाहते हैं तो आप फीस पे कर सकते हैं इकतीस अगस्त रात ग्यारह बजे तक। और यदि आप ऑफलाइन किसी भी बैंक में जाकर के चालान के माध्यम से फीस पे करना चाहते हैं तो यहाँ दो बातों का आपको ध्यान रखना है। ऑफलाइन चालान जनरेट करने की लास्ट डेट है तीस अगस्त दो हज़ार बाईस और बैंकों में जाकर के बैंक के समय के अनुसार यानी कि बैंक के वर्किंग आवर्स में आप इकतीस तारीख तक फीस पे कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, आपको करेक्शन के लिए एक विंडो मिलती है। यदि फॉर्म भरते टाइम कहीं कोई त्रुटि हो गई है तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए, उसमें सुधार करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन के लिए एक विंडो ओपन होगी जो कि एक सितंबर दो हज़ार बाईस को खुलेगी। और इस विज्ञप्ति से संबंधित जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है वो नवंबर दो हज़ार बाईस में संभावित है। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट जिस पॉइंट पर हमको नजर डालनी है वो है number of vacancies. Bumper vacancies हैं, बहुत अच्छा अवसर आप सभी के लिए अपना करियर सुनिश्चित करने का। तो sub inspector executive Delhi police male candidates के लिए कुल दो सौ अट्ठाईस वैकेंसीज हैं। Sub inspector executive Delhi police female candidates के लिए एक सौ बारह वैकेंसीज हैं और sub inspector G D central armed police forces जिसमें कि B S F, border security force, C I S F, central industrial security force, C R P F, central reserve police force, I T B P, Indo Tibetan border police and S S B यानी कि सशस्त्र सीमा बल शामिल हैं। इन सभी के मिलाकर के तीन नौ छह ज़ीरो उनतालीस सौ साठ वैकेंसीज हैं। इतनी संख्या में वैकेंसीज, बम्पर मौका अपना करियर सुनिश्चित करने का।
Next important point students जो हमको डिस्कशन के लिए है वो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। सबसे पहले आपको बता दूं, आप इंडिया के सिटीजन होने चाहिए या फिर नेपाल और भूटान के सब्जेक्ट होने चाहिए। एज की बात करें तो एज निर्धारित की जाएगी एक एक दो हज़ार बाईस को और इस दिनांक पर आपकी एज बीस से लेकर के पच्चीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए, यानी कि डेट ऑफ बर्थ दो जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर के एक जनवरी दो हज़ार दो के बीच में होना चाहिए। और यहाँ आपको बता दूं स्टूडेंट्स, कुछ रिलैक्सेशंस नॉर्म्स के अकॉर्डिंग एप्लीकेबल हैं, लागू हैं, जिसको देखने के लिए आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को रेफर कर सकते हैं। जनरलाइज्ड जो डेट्स थी वो सभी डेट्स मैंने आपको बता दी। Next point is your educational qualification. तो ध्यान रहे तीस अगस्त दो हज़ार बाईस को आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए बैचलर्स डिग्री, यानी कि स्नातक की डिग्री किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या यूनिवर्सिटी से। सभी पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी एजुकेशन क्राइटेरिया के मामले में सेम है। नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन होता है स्टूडेंट्स, अप्लाई कैसे करना है। तो ध्यान रखिए, एप्लीकेशंस आपको सबमिट करनी है ऑनलाइन। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए एस एस सी की वेबसाइट पे जाएंगे, S S C dot N I C dot I N. Online application submit करने के दौरान आपको अपने स्कैंड सिग्नेचर और फोटोग्राफ्स भी अपलोड करने होंगे। तो एप्लीकेशन भरने से पहले ये डॉक्यूमेंट्स अपने पास में स्कैंड हैंडी रखिए। नेक्स्ट बात है फीस की। तो फीस निर्धारित की गई है सौ रुपये और फीमेल कैंडिडेट्स या फिर एस सी, एस टी और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए फीस में छूट है, they are exempt, आपको कोई फीस पे नहीं करनी है। Then timeline से संबंधित जानकारी, जो करेक्शन की विंडो है वो मैंने आपको बताई दी है। Now next very important point of discussion है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो स्टूडेंट्स, ये जो भर्ती प्रक्रिया है ये कुछ चरणों में आयोजित की जाएगी। पहला चरण है इसका पेपर वन। पेपर वन के बाद होगा आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट। उसके बाद में होगा पेपर टू और पेपर टू के बाद में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, राइट। पेपर वन एक टेस्ट है जिसमें चार सेक्शंस हैं, intelligence, general knowledge, quantitative aptitude and English. प्रत्येक सेक्शन के पचास क्वेश्चंस, टोटल दो घंटे का पेपर। पेपर वन और फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद नेक्स्ट है पेपर टू, जो कि इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन का पेपर है, जिसमें कि अगेन दो सौ क्वेश्चंस हैं और दो घंटे का ये पेपर है। क्वेश्चन पेपर बायलिंगुअल मिलेगा आपको, objective type questions Hindi and English दोनों में आपको मिलेंगे। एंड ध्यान रहे यहाँ नेगेटिव मार्किंग भी है, पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे प्रत्येक रॉन्ग आंसर पे। Be very careful in marking your answers, right. तो स्टूडेंट्स, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा जारी की गई इस विज्ञप्ति से संबंधित जानकारियां मैंने आपको दी हैं। फिर भी अन्य किसी जानकारी के लिए डाउनलोड कीजिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन और जल्दी से जल्दी ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर दीजिए। Don't wait for last date. और अपनी तैयारियों को नई डायरेक्शन, नई दिशा और आयाम देने के लिए गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए shaurya bharat app. Shaurya Bharat app देगा आपके सपनों को नई उड़ान। बनो शौर्यवीर, करो जीत की तैयारी। जय हिंद।